Hello my dear students, मैं रागिनी पंडीत आप सब का फिर से स्वागत करती हूँ बच्चों हमने स्वर और वेंजन सब सीखे हैं तो आज हम इसी वर्नमाला से डर इस वेंजन से शुरू होने वाले कुछ शब्द देखने वाले हैं तो देखते हैं ये कौन सा शब्द है जो डर वेंजन से शुरू होता है क्या है ये ये है डमरू लॉड शिवाज इंस्टूमेंट और इसे क्या कहते हैं पैलेट ड्रम और ये है डाक डाक याने लेटर तो देखो बच्चो डाक ये शब्द द इस वेंजन से शुरू होता है और ये है डाक गर याने पोस्ट ओफिस और ये कौन है ये है डाकिया डाकिया याने पोस्ट मन तो डाकिया क्या करते हैं डाकिया हमारे डाक डाक गर से हम तक पहुंचाने का काम करते हैं और यह कौन सा शब्द है डूबना डूबना याने टूब ट्रॉन और यह है डबल रोटी डबल रोटी याने ब्रेल और यह क्या है पता है आपको नहीं पता ओके आप मैं आपको बताती हूं यह है डफली याने टैमोराइन यह एक संगीत का वात्य है और यह है डलिया डलिया याने बासकेट इस डलिया में हम फल भी रखते हैं और पूल भी रख सकते हैं और यह है डंडा देखा है ना डंडा आप सबने तो डंडा मतलब ऊडन रोट और ये है डगर डगर याने रास्ता पात और ये कौन है ये है डकैट डकैट याने रॉबर्ड याने चोड और ये कौन सा शब्द है ये है डर डर याने पियर ये है डोरी डोरी याने कोड और ये है डोली क्या है ये दोली याने ब्राइडल काट अब कौन सा है शबusion्त ये है डाली याने ट्विंग और यी है ड्रापर और ये है ड्राम ये भी एक संगित का बाध्य है आज हमने कौन से शबदा देखे हैं? किस वेंजन से शुरू होते हैं? एकदम सही आज जो हमने शब्द देखे हैं वो ड इस वेंजन से शुरू होते हैं तो कौन से कौन से शब्द देखे हैं हमने डर, डाली, डाक, ड्रम, डोली, डोरी, डाकिया, डूबना, डफली, डलिया, ड्रॉपर, डमरू, डबल रोटी और डागर तो बच्चों आज हमने क्या सीखा है ड इस वेंजन से शुरू होने वाले कुछ शब्द उन शब्दों का अंग्रेजी में क्या मतलब होता है वो भी हमने सीखा है उमिद है इस विडियो की साहयता से आपको ड इस वेंजन से बनने वाले बहुत सारे शब्दों की जानकारी मिल गई होगी फिर मिलते हैं एक नए विडियो के साथ वातक के लिए बाई बाई स्टूडेंट ट्ट्राई च।